हो गया start. Hello everyone, good morning. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ आ रही है? Good morning everyone. तब तक हम टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देते हैं ताकि बाकी बच्चे भी हमारे साथ जुड़ जाएं। Good morning, good morning, good morning. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ आ रही है? जी गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे हमारे साइंस के एमसीक्यूज़। कल रात जो है हमने क्लास ली थी marathon class for all exams. ठीक है, जितने भी आपके जो भी पेपर थे आएंगे, मतलब फ्यूचर आने वाले हैं, फ्यूचर में कोई क्वेश्चन आने वाले हैं, तो मैराथन क्लास जिसने नहीं देखी तो वो देख लीजिए। और अब हम साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal. बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जो है यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको जो है यहाँ पे आप मेरे से पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको टेलीग्राम चैनल के साथ तो आपको हंड्रेड परसेंट ज्वाइन करना है। मेरे साथ यहाँ पे one lakh forty one thousand plus बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। हर लेक्चर की वीडियो, क्लास प्लस पीडीएफ सब कुछ यहाँ पे शेयर किया जाता है, तो आके आपको मेरे साथ जुड़ जाएँ। क्लियर? और अगर आपका कोई भी गवर्नमेंट exam है तो आप मुझे यहाँ पे मेल कर सकते हैं इस आईडी के ऊपर, तो आपका जो पेपर होगा तो वो मैं LIVE CLASSES में डिस्कस कर दिया करूँगा, क्योंकि कल मैंने डिस्कस किया था आपका जो है असम पीसीएस का पेपर पार्ट वन, आज उसका पार्ट टू आएगा तो उसको भी अपलोड किया जाएगा, तो देखते रहा कीजिए सारी सारी चीज़ें। ठीक है, और वैसे वो क्वेश्चन जो है मैं इन क्वेश्चंस में भी डालूंगा पूरी डिटेल में। तो चलते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हम डिस्कस कर लें कि जो हम जैसे हम साइंस के एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, अगर आप मेरे से science chapter wise topic wise पढ़ना चाहते हैं, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब कुछ, तो आप मेरा पेड कोर्स परचेज कर सकते हैं टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसमें हम chapter wise topic wise MCQ discuss करते हैं डिटेल में। यहाँ पे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज तो है ही हैं, प्लस यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है डिफरेंट डिफरेंट exam के, मॉक टेस्ट भी आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं और मॉक टेस्ट के लिए कोई अलग से परचेज करने की जरूरत नहीं है। और इस कोर्स को आप इक्कीस सितंबर तक कर सकते हैं, विपन ट्वेंटी का कूपन कोड लगा के, तो आपको डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा। जीएस कोर्स की अगर हम बात करें, ये हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग क्या है यहाँ पे हमने समझा है। अब आप इन कोर्सेज को कहाँ से ले सकते हैं, दो जगह से। या तो आप ले सकते हैं studyiq ऐप से, या फिर आप बाय कर सकते हैं हमारी वेबसाइट studyiq.com। जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को जैसे ही आप दबाएंगे जीएस कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर पे और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स दिखेगा चौथे नंबर के ऊपर। जो भी आपको कोर्स अच्छा लगे आप परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं। क्लियर। और जो मैं मॉक टेस्ट की बात कर रहा था तो मॉक टेस्ट आठ, सेट नंबर आठ एटीन्थ ऑफ सितंबर को अपलोड किया जाएगा और ये अपलोड होगा कहाँ पे, हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स में, जिसका जो लेवल होगा स्टेट पीसीएस और यूपीएससी के लेवल के क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। सो ध्यान से पढ़ें इन चीज़ों को। क्लियर। तो start with the first question. शाबाश, आंसर बताइए फटाफट। क्वेश्चन बोलता है कि सब्जियों में जब अगर हम थोड़ा सा सॉल्ट डाल देते हैं तो जल्दी जो है खाना और सब्जियां जो हैं पक जाती हैं। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न सारा का सारा बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर है। पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो इंक्रीज़ कर जाता है, जिसके कारण वो जल्दी से जल्दी जो है, जो है कुक होने लग जाती हैं। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट आपको पता है कि हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड देखने को आपको मिलता है और ये आपका जल्दी से जल्दी जो है बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर पहुंच जाएगा। जैसे ही पहुंच गया तो कम टाइम में पहुंचेगा और अपना खाना बन जाएगा। तो answer number one is the correct one, one option. Yes, A option is the correct one. शाबाश। Vinegar is the common name of, जो विनेगर होता है, सिरका जिसे आप कहते हैं, इसका सामान्य नाम क्या होता है? विनेगर जिसे हम क्या कहते हैं, acetic acid. C A option. Acetic acid का फॉर्मूला है C H three C O O H कहते हैं, और एसिटिक एसिड को हम और क्या कह देते हैं, इथेनोइक एसिड। क्या कहते हैं, इथेनोइक एसिड भी कहा जाता है। Answer number one is the correct answer. Answer number one. Citric acid की बात करता हूं, जितने भी आपके जो है लेमन, ऑरेंजेस, सिट्रस फ्रूट्स वगैरह उनमें देखने को आपको मिलता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड की बात करते हैं तो बाथरूम क्लीनर में हम एच सी एल यूज करते हैं, बाथरूम क्लीनर को। और एच सी एल जो होता है हमारी बॉडी में जो स्टमक होता है, अमाशय, स्टमक अमाशय, उसके अंतर्गत भी एच सी एल निकलता है जो हमारी डाइजेशन में हेल्प करता है। और एच सी एल की बात करता हूं तो ये निकलता कहां पे है, हमारे स्टमक में, ऑक्सिंटिक सेल से। क्लियर। एच सी एल और भी एक जगह पे आपको मैं यूज करवाना चाहूंगा, थ्री पार्ट एच सी एल का और अगर वन पार्ट एच एन ओ थ्री का, दैट इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, ये अगर मिल जाता है तो हम इसको क्या कहते हैं, that is called aqua regia, अमल राज कहा जाता है, अमल राज। क्लियर। और ये क्या करता है, गोल्ड और प्लेटिनम को जो है शुद्ध करने में आपका हेल्प करता है, गोल्ड और प्लेटिनम को शुद्ध करने में आपका हेल्प करता है। उसके बाद बात करते हैं ऑक्सैलिक एसिड की। ऑक्सैलिक एसिड जो होता है जंग के निशान, रस्ट स्पॉट वगैरह मिटाने को हेल्प करता है। ऑक्सैलिक एसिड देखने को मिलता है टोमेटोज में। क्लियर। ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो answer number one is the correct answer, acetic acid is the correct one.
अगला क्वेश्चन देखिए जी, देखिए ये जो क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं, ये वैसे क्वेश्चन आपको नहीं आ सकता, ये शायद किसी बच्चे ने मुझे भेजा होगा, कोई इंजीनियरिंग वाला बच्चे ने भेजा होगा। तो मैं आपको याद कहूँगा कि इस क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा डिटेल में मत जाना, इस क्वेश्चन को पढ़ो और सिर्फ आंसर याद करो। ये रट्टाफिकेशन नहीं कहूँगा मैं, ये याद करने वाला Static क्वेश्चन की तरह आप याद कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, कौन सा मेथड हम यूज़ करते हैं एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का मतलब एक्चुअल, रियल, जो रेजिस्टेंस को मेजर करता है। एक्चुअल मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस के लिए कौन सा मेथड इनमें से यूज किया जाता है? शाबाश, बताइए फटाफट। यस, आंसर नंबर बी। इसका क्वेश्चन का सिर्फ आंसर याद कर लीजिए, मैं सिर्फ यही कहूंगा। ये क्या है, गेहूं पत्थर कुछ नहीं है, व्हीट स्टोन है, व्हीट स्टोन की पुल विधि। Answer number B is the correct one, answer number B ये है जी आपका, ठीक है, बस इतना याद करना है, व्हीट स्टोन ब्रिज। चलिए जी अगला आंसर बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, ये क्वेश्चन आपके लिए है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, ठीक है। चलिए जी फटाफट बताइए इसका कमेंट सेक्शन में लिख के आंसर। मैं सिर्फ इनके बाकी चीजें आपको बताऊंगा, आप मुझे आंसर बताना कि इसका आंसर क्या बनेगा। ऐसा इनमें से क्या चीज है जो आपका पॉजिटिव भी है और नेगेटिव चार्ज भी इसमें देखने को मिलता है। इलेक्ट्रॉन्स आपको पता है नेगेटिवली चार्ज होते हैं, होल्स आपके पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, और न्यूट्रॉन्स जिसका कोई चार्ज कोई मास नहीं होता, और आयरन लोहा, लोहे की haematite, iron pyrite, magnetite, siderite, so these are the ores, clear. और लेमेनाइट। आयरन पायराइट होता है F E S टू, जिसे हम और क्या कहते हैं, फूल्स गोल्ड कहा जाता है, मूर्खों का सोना। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज किसके ऊपर होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज किसके ऊपर होता है, ये कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। ढूंढो भाई ढूंढो, थोड़ा सा आप भी दिमाग लगाया करो। यस, आयरन का एटॉमिक नंबर 26 होता है। चलिए जी अगला देखिए, pH of human blood is, human blood की जो पीएच वैल्यू होती है वो कितनी होती है? ह्यूमन ब्लड की बात करें तो ये आपका फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तरल संयोजी उत्तक होता है, और ब्लड की पीएच वैल्यू होती है 7.4, 7.4, और ये होता है आपका स्लाइटली बेसिक, और इसे हम एल्कलाइन भी कह देते हैं। क्या? एल्कलाइन, क्षारीयपन होता है और स्लाइटली बेसिक होता है। Answer number C is the correct one, answer number C. This is super important question, answer number C. So this is a pH scale, different different चीजें हैं तो पता होना चाहिए आपको।
Purest commercial form of iron कौन सा होता है? सबसे प्योरेस्ट फॉर्म जो कमर्शियल फॉर्म में यूज करते हैं वो होता है आपका wrought iron. Wrought iron, not stainless steel, it's wrought iron. ये मैं आपको यहाँ पे टिक करवा दूँगा, आई थिंक ऑप्शन उल्टे सीधे हैं। रॉट आयरन प्योर जो है आपका जो है लोहा होता है वो होता है रॉट आयरन। यस, जंग नहीं लगती इसके ऊपर, बिल्कुल सही, रॉट आयरन होता है। डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, सॉरी सी जो भी है रॉट आयरन। यहाँ पे दो तीन फॉर्म है, जैसे कास्ट आयरन को पिग आयरन कहते हैं, इसमें दो से पाँच परसेंट आपका कार्बन होता है और बाकी बहुत सारी चीज़ें सल्फर, फास्फोरस, मैंगनीज वगैरह होते हैं। रॉट आयरन की अगर हम बात करें तो this is the purest form of the iron, clear. इसमें आपका कार्बन का कंटेंट थोड़ा बहुत होता है। स्टील की बात करते हैं तो कार्बन का कंटेंट इसमें भी बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलता है। और अगर हम बात करते हैं स्टेनलेस स्टील की, स्टेनलेस स्टील की अगर हम बात करते हैं, क्लियर, तो इसमें आयरन, क्रोमियम, निकल और आपका कार्बन के कंटेंट देखने को मिलते हैं। याद रखना इंपॉर्टेंट है। शाबाश। अगला कब बताइए जी। ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी हमारे जो आ, हमारी मैराथन क्लास हुई थी उसमें भी मैंने डिस्कस किया था। The value of of the acceleration due to gravity for earth is क्या होगा? मैंने हमेशा आपको बताया, कल भी बताया था, जो ग्रेविटी होती है वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है रेडियस के। जिसका रेडियस कम उसकी ग्रेविटी ज़्यादा, जिसका रेडियस ज़्यादा उसकी ग्रेविटी कम। क्लियर हो गया? तो मतलब directly indirectly proportional to radius. और यहाँ पे पोल्स और इक्वेटर की वैल्यू आ रही है। इक्वेटर का रेडियस कितना होता है? 6378, और पोल्स का रेडियस कितना होता है? 6357। तो डैट मींस पोल्स का जो रेडियस होता है वो 21 किलोमीटर जो होता है शॉर्ट होता है देन द इक्वेटर. क्लियर हो गया आप लोगों को? अब बात यहां पे ये है, जब पोल्स का रेडियस कम होगा, जो पोल्स का रेडियस कम होगा तो ग्रेविटी क्या होगी? ज्यादा। तो इसीलिए पोल्स की ग्रेविटी जो होगी वो ज्यादा होगी देन द इक्वेटर. तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Only number one is the correct one. देखिए अगर हम बात करते हैं ग्रेविटी की, ठीक है, अगर हम बात करते हैं वेट की, तो वेट क्या होता है? एम इंटू जी। तो ऑब्वियसली बात है जहां पे ग्रेविटी ज्यादा उसका मतलब वेट भी वहां पे ज्यादा। दैट मींस, दैट मींस आपका जो वेट होगा वो कहां पे ज्यादा होगा? वो पोल्स के ऊपर ज्यादा वेट होगा। जब हम पोल से इक्वेटर की तरफ आएंगे तो वेट क्या होगा? कम होता जाएगा। इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएंगे तो वेट बढ़ता चला जाएगा। और अगर हम बात करें अर्थ का सेंटर, अर्थ के सेंटर पे रेडियस क्या होता है? जीरो। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे जो चीज होगी वो जीरो हो जाएगी, बिल्कुल जीरो हो जाएगी। क्लियर? और यहाँ पे ग्रेविटी, सॉरी रेडियस जीरो हो गया और यहाँ पे वेटलेसनेस सिचुएशन बन जाएगी। वेटलेसनेस सिचुएशन जो है आपकी यहाँ पे बन जाएगी। तो आंसर नंबर क्या बनेगा? A option, greater at poles than at equator. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए जी।
Which gas is used as a fire extinguisher? अग्निनाशक, फायर एक्सटिंग्विशर की तरह से कौन यूज किया जाता है, कौन सी चीज का प्रयोग होता है फायर एक्सटिंग्विशर्स में, आग बुझाने में? Carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide and nitrogen. ये यूज करते हैं हम कार्बन डाइऑक्साइड। तो answer number A is the correct answer. और बेकिंग सोडा भी यूज करते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3 भी हम यूज करते हैं फायर एक्सटिंग्विशर में। सल्फर डाइऑक्साइड की अगर मैं बात करता हूं, SO2 की, आपको याद होगा sulphur dioxide plus nitrogen dioxide, ये होते हैं क्या? So this is called acid rain, अम्लीय वर्षा जिसे हम कहते हैं। क्लियर। नाइट्रोजन की बात करते हैं तो नाइट्रोजन जो होता है, जैसे लेज वगैरह के पैकेट्स होते हैं उसमें नाइट्रोजन भरी होती है और वो प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है। Carbon monoxide C capital O, ये क्या होता है, इसकी 200 टाइम्स कैपेसिटी होती है ब्लड के साथ कंबाइन करने की, 200 times capacity to combine with the blood. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन। क्लियर। तो दैट मीन्स ऑक्सीजन अगर एक, एक करती है तो 200, अगर एक एम एल ऑक्सीजन जो है हमारे ब्लड के साथ कंबाइन करती है तो 200 एम एल जो है कार्बन मोनोऑक्साइड फटाफट कंबाइन कर सकती है। तो answer number A is the correct answer, carbon dioxide. Carbon dioxide use करते हैं। चलिए जी अगला आंसर बताइए। शाबाश। वॉशिंग सोडा क्या होता है इनमें से? वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा होता है आपका, मैं लिख देता हूं फिर आप आंसर बताना, Na2CO3.10H2O। So what is this? So this is sodium carbonate. Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Clear. Sodium bicarbonate होता है बेकिंग सोडा NaHCO3, समझ आया। एल्यूमिनियम बाइकार्बोनेट वैसे आपको आएगा नहीं, Al2HCO3 होता है, ये आएगा नहीं। एल्यूमिनियम सल्फेट छोड़ो, तो आंसर क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, डी ऑप्शन। जी समझ आया आप लोगों को? चलिए answer number D is the correct answer. एक चीज आपको और याद करवाते हैं, हाँ एक याद करो, पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये पूछा जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला पूछा जाता है, तो आपका फॉर्मूला याद कीजिए C S O four dot half H two O, या फिर हम इसको और क्या लिख सकते हैं, two C S O four dot H two O. और ऐसा ही होता है gypsum, same to same. Gypsum क्या होता है, C S O four dot two H two O, ये होता है जिप्सम। जिप्सम को हम सीमेंट में डालते हैं ताकि उसका जो, जो है सेटिंग टाइम है वो बढ़ा सके और सेटिंग रिएक्शन को कम कर सके। तो answer number D is the correct answer, washing soda Na2CO3। अगला बताइए, शाबाश जी।
क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, कौन सी ऐसी गैस होती है जो माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय कर देती है, खत्म कर देती है। माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय करना मतलब डिसइंफेक्टेंट की तरह काम कर रही है, और डिसइंफेक्टेंट की तरह, ठीक है, और हमारे पानी को शुद्ध करने भी माइक्रोब्स को खत्म करती है, दैट इज क्लोरीन। क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है, आपको बताया था मैंने, म्युनिसिपैलिटी का जो वाटर होता है उसमें क्लोरीन डाल देते हैं ताकि आपकी माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वहां पे खत्म हो जाए। क्लियर। हाइड्रोजन जो है सबसे लाइटेस्ट एलिमेंट है। ऑक्सीजन किसी भी चीज़ को जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है। नियॉन जो होता है ये आपका दैट इज नियॉन जो है आपका दैट इज क्या है ये नियॉन, आर्गन वगैरह, दीज आर कॉल्ड, मेरे दिमाग से निकल रहा है। So what are these? These are the non inflammable और uh, जो है आपका कलरलेस होते हैं। नाम नहीं दिमाग में आ रहा मेरे, क्या होते हैं ये। So what are these? Neon हो गया, आर्गन हो गया, ठीक है, और uh, क्या होते हैं ये कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, दिमाग में स्किप कर गया मेरे। नियॉन क्या होते हैं ये, नियॉन, आर्गन वगैरह, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, और हीलियम वगैरह, ठीक है। चलिए answer number A is the correct answer. बाकी आप बताना मुझे। केमिकल वॉरफेयर में भी आपकी क्लोरीन यूज करी गई थी, याद रखना, इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। मस्टर्ड गैस भी यूज करी गई थी, फॉस्जीन, डायफॉस्जीन, टीयर गैस वगैरह सब चीजें यूज करी गई थी यहाँ पे। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, what is what is metabolism. Metabolism का मतलब क्या होता है? मेटाबॉलिज्म जो हमारी शरीर के अंदर कुछ भी खाना हम खाते हैं उसको जलाया जाना और उससे बॉडी पार्ट्स बनने, उसको हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। Metabolism is the sum total of catabolism and anabolism. Catabolism और एनाबॉलिज्म का मिश्रण क्या होता है आपका, दैट इज मेटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म में किसी चीज का ब्रेकडाउन, ठीक है, और एनाबॉलिज्म में किसी चीज का फॉर्मेशन। जब कैटाबॉलिज्म होगा टूटेगा और एनाबॉलिज्म बनेगा, इन दोनों चीज के मिश्रण को हम क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म कहते हैं। So what is this? So this is the synthesis and breakdown of the biomolecule. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer. Yes ji, C is the correct one. समझ आया आप लोगों को? बिल्कुल सी ऑप्शन, मेटाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म। अगला देखिए, the bile fluid that helps digest fat is secreted. जो बाइल जूस होता है वो कहां से निकलता है? पित्तरस, ये निकलता है लीवर से। Answer number D is the correct answer, यकृत से। बाइल जूस निकलता है लीवर से। अगर एक्स्ट्रा बाइल की बात करते हैं तो वो कहां पे स्टोर होता है? That is in the gall bladder. Gall bladder में जाके स्टोर हो जाता है। बाइल जूस क्या करता है? फैट्स की डाइजेशन। फैट्स की डाइजेशन को हम और क्या कह देते हैं? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में आपको हेल्प कर देता है।
इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, वसा का पायसीकरण में। Answer number D is the correct answer. Liver, liver की अगर हम बात करें that is the largest gland of the body. Urea यहाँ पे बनता है, ग्लाइकोजन यहाँ पे स्टोर होता है और सबसे ज्यादा रीजनरेशन पावर लीवर की होती है, दोबारा से बनने की शक्ति। और हेपरिन प्रोटीन और फाइब्रिनोजन प्रोटीन यहाँ पे बनते हैं। फाइब्रिनोजन जो होता है ये क्या करता है, ब्लड क्लॉटिंग करवा देता है, रक्त का थक्का जमाता है। हेपरिन प्रोटीन जो है ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देता, याद रखना है। Answer number D is the correct answer. Clear हो गया। स्टमक की बात करते हैं तो यहाँ पे खाना चार घंटे के लिए स्टोर होता है। Graveyard of, sorry, that is, that is called, that is store house of the, जो है हमारा फूड के लिए कह सकते हैं स्टमक। क्लियर। और पैंक्रिया जो है आपका पता है अग्नाशय क्या होता है, that is the mixed gland of the body. Insulin hormone यहां से निकलता है बीटा सेल से, जो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। समझ आया? Answer number D is the correct answer, liver. अगला बताइए। यस, एक्सोबायोलॉजी जो वर्ड है, what is the meaning? Exo मतलब क्या होगा, बाहर, और बायोलॉजी मतलब लिविंग बीइंग। ऐसे लिविंग बीइंग अगर हम हमारी एटमॉस्फेयर से बाहर निकल जाएं तो वहां पे कोई लाइफ है या नहीं है, उसकी स्टडी को एक्सोबायोलॉजी कहा जाता है। एक्सटर्नल कैरेक्टर गलत हो गया। एक्सटर्नल कैरेक्टर का मतलब होता है morphology. External character of living organism की बात होती है, that is a morphology. Life on the surface of the earth, life on the outer layers, life in the outer planet and space is called आपका प्लैनेट्स और स्पेस में अगर आपकी हम, अ, जो है फाइंड आउट करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, एक्सोबायोलॉजी कहा जाता है। चलिए जी अगला आंसर बताइए। Measles is caused by which of the following infection? Measles ji highly contagious आपकी वैक्स, अ, ये प्रॉब्लम है और ये होती है वायरस से। Answer number A is the correct answer. Measles, mumps, rubella, MMR. Clear? Answer number A is the correct one. Virus, virus की स्टडी को वायरोलॉजी कहते हैं और हमारा इंस्टीट्यूट कहाँ पे है वायरोलॉजी का, that is the, uh, virology centre जो है हमारा कहाँ पे है, पुणे में, ठीक है। और वायरोलॉजी की बात करें, इसके जनक कौन है, आइवानोवस्की, और इन्होंने पहला वायरस कहाँ कौन सा ढूंढा था, tobacco mosaic virus. And virus are the connective link between the living and the non living. Fungus की स्टडी को हम क्या कहते हैं, माइकोलॉजी, माइकोलॉजी। क्लियर। एल्गी की स्टडी को हम क्या कहते हैं, फाइकोलॉजी, और बैक्टीरिया की बैक्टीरियोलॉजी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, A option. Virus is the correct answer. Clear. ये ध्यान रखिए, चिकन पॉक्स और मीजल में डिफरेंस क्या होता है। चिकन पॉक्स में पूरी बॉडी आपकी ऐसे जम जाती है, लाल निशान धब्बे पड़ने लग जाते हैं, और मीजल्स में कहीं कहीं पे आपको देखने को मिलता है चीजें ऐसी। क्लियर, याद रखना।
SARS, what is SARS? ये जो आपका कोरोना वायरस है एक तरह का सार्स है। यस बिल्कुल, सार्स टू उसको कहते हैं। This is a severe acute respiratory syndrome, respiratory syndrome उसको कहा जाता है, ठीक है। So what is SARS? SARS क्या है? So what is this? This is a viral disease, ये एक वायरल बीमारी है। क्लियर हो गया आप लोगों को? कोविड मैंने आपको बताया ही है, और वो भी क्या है, सार्स है। और अगेन जो है ये ड्रॉपलेट्स वगैरह से फैलती है और जैसे बाकी बीमारियां फैलती है। Clear? SARS COVID two, so this is the SARS वाला पार्ट। क्लियर, याद रखें। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। ऐसी फंगस जो ट्रीज के ऊपर उगती है तो उसको हम क्या कहते हैं? ऐसी फंगस जो ट्रीज के ऊपर जो है जम जाती है, उसके जो छाल होती है, बार्क होती है, उसके ऊपर जम जाती है, उसको हम क्या कहते हैं? यस बताइए, उसको हम क्या कहते हैं? बताओ बताओ फटाफट बताओ। यस, उसको हम क्या कहते हैं? कोटिकॉलस कहा जाता है। Answer number C is the correct one, answer number C. और यहाँ पे लिखा हुआ है सेक्सीकॉलस, ये जो होता है रॉक्स के ऊपर, अगर फंगस रॉक्स के ऊपर जम जाए। क्लियर? और उसके बाद लिखा हुआ है कॉर्पी जो है यहाँ पे इट्स कॉल्ड कॉप्रोफाइलस। अगर डंग जाने के जो काउ डंग होता है, जो जो शौच करती है काउ, ठीक है, डंग, तो उसके ऊपर अगर जीवित रहो तो दैट इज कॉल्ड कॉप्रोफाइलम। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? C option, corticolous is the correct answer, corticolous. अगला बताइए, TMV is related to, what is this? TMV, that is, this is the tobacco mosaic virus, अभी डिस्कस किया था, तो ये एक वायरस है। So this is an virus, clear. और ये एक सिंगल स्टैंडर्ड वायरस है और ये आरएनए वायरस है, single standard RNA virus, tobacco mosaic virus. Tobacco हमारे इंडिया में कौन लेके आया था? पोर्तुगीज लेके आए थे। किसके टाइम पे? जहांगीर के टाइम पे। जहांगीर ने कंजम्पशन बैन किया था, लेकिन उगा सकते थे। टोबैको बोर्ड ऑफ इंडिया कहाँ पे है? गुंटूर, आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है, टोबैको बोर्ड ऑफ इंडिया। अगला बताइए, विटामिन की डेफिशिएंसी से अगर हम खाने में नहीं खाते तो इनमें से कौन सा रोग हो जाता है? तो इसमें हो जाता है beri beri. Answer number A is the correct answer. और ये विटामिन बी वन की कमी से होता है। विटामिन बी वन की कमी इज, विटामिन बी वन का नाम होता है थायमीन, उसकी कमी से होता है। अर्थराइटिस की बात करें तो जॉइंट्स की अगर इन्फ्लामेशन हो जाती है, जॉइंट सूज जाते हैं, उसको अर्थराइटिस कहते हैं। Answer number A is the correct answer. Vitamin word किसने दिया था हमें? फंक ने दिया था। दो तरीके के विटामिन हैं, दैट इज वाटर सॉल्युबल और आपके फैट सॉल्युबल। वाटर सॉल्युबल जो होते हैं बी और सी होते हैं, और fat soluble A, D, E और के होते हैं। और एक चीज़ आपको मैंने बताई थी, विटामिन खाना बनाते हैं सबसे ज़्यादा विटामिन का लॉस होता है, लेकिन विटामिन में किसका, that is the vitamin C का सबसे ज़्यादा लॉस होता है। Answer number one is the correct answer, answer number one. ये सारे एक बार मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, देख लेना आप लोग। चलिए जी अगला देखिए, जी। Freezing of a substance containing microorganism is a process whose function is. देखिए जी, सीधी सी बात है, अगर हम फ्रीज कर दें किसी भी सब्सटेंस को तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंतर्गत क्या होगा कि वो ग्रोथ होगी या नहीं होगी। फ्रीजिंग की बात करते हैं, ऑब्वियसली बात है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, तो आपका जो है ग्रोथ ऑफ द बैक्टीरिया जो है आपका कम हो जाएगा, जीवाणुओं के बीच में जो विकास की गति है वो आपकी बिल्कुल कम हो जाएगी। तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा। बिल्कुल फ्रीजिंग पॉइंट पे अगर आप जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ले आए तो that means growth of the bacteria आपकी कम हो जाएगी, बिल्कुल सही, ठीक है। So this is very important part. चलिए अगला आंसर बताइए। पहली एंटीबायोटिक जो बनाई गई थी वो कौन सी बनाई गई थी, आइसोलेट करी गई थी। ये सारी की सारी एंटीबायोटिक हैं और सबसे पहली बनाई गई थी दैट इज पेनिसिलिन। किसने बनाई थी ये पेनिसिलिन? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसको बनाया था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन बनाई थी और ये किसके ऊपर किया गया था? पेनिसिलियम नोटेटम फंगस के ऊपर बनाई गई थी, फंगस से बनाई गई है Penicillium notatum. Answer number C is the correct answer, answer number C, so Penicillium notatum. जी अगला क्वेश्चन बताइए, कौन सी फंगस जो है यूज करी जाती है डबल ब्रेड बनाने के लिए, जैसे हम डबल रोटी कह देते हैं, तो ये आपके उसमें यूज करते हैं दैट इज जो आपके जो ये बनाते हैं ना, ये बर्गर वगैरह सब बनाते हैं, ठीक है, जो भी चीज़ें हैं। तो डबल ब्रेड जो है आपका, इसमें कौन सा फंगस यूज किया जाता है? बिल्कुल saccharo, that is called saccharomyces. Answer इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा correct answer, A option. Acetobacter की अगर हम बात करते हैं तो ये acetic acid, acetic acid bacteria है, ये इथेनोइक एसिड जिसे हम कहते हैं वो वाला बैक्टीरिया है। पेनिसिलियम मैंने आपको बता ही दिया था। एस्परजिलस जो है ये आपका मोल्ड स्पीशीज देखने को आपको मिलती है, mould, this is a mould species, clear. तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका? One option, Saccharomyces is the correct one, Saccharomyces याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, सैक्रोमाइसिस। चलिए जी अगला आंसर बताइए, लाइकन जो होता है वो क्या होता है? लाइकन, लाइकन एक एसोसिएशन है, लाइकन एक म्यूचुअल जो है आपकी सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। सिम्बायोटिक का मतलब क्या होगा कि जिसमें दोनों को फायदा होगा चीजों में। सो ये आपकी एसोसिएशन होती है लाइकन, फंगस और एल्गी की। तो दैट मींस डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। एल्गी खाना बनाते हैं, फंगस उसको प्रोटेक्ट करके रखते हैं, फंगस जो भी है। तो फंगस और एल्गी की स्टडी को हम क्या कहते हैं? फंगस की स्टडी को माइकोलॉजी कहा जाता है, बताया था मैंने।
एल्गी की स्टडी को हम फाइकोलॉजी कहते हैं। So this is very important part, clear. अगर लाइकन हवा में प्रेजेंट है, अगर लाइकन आपकी हवा में प्रेजेंट है तो डैट मीन्स वहां पे जो पोल्यूशन है वो नहीं है, हवा क्यों है आपकी प्योर है, एयर प्योर है। अगर लाइकन एब्सेंट हो गए, अगर लाइकन एब्सेंट हो जाते हैं तो इसका मतलब हवा में पोल्यूशन चल रहा है, और वो पोल्यूशन किस चीज़ का है? So that is the air pollution. First of all air pollution में कौन सा? Sulphur pollution, air pollution, sulphur pollution देखने को मिलता है। Answer number D is the correct answer. Fungus and algae association is called lichen. और पहला लाइकन पार्क आपको कहां पे पता है? उत्तराखंड में बनाया जा रहा है, ठीक है। चलिए जी, अगला क्वेश्चन है एथलीट्स फुट। यस, जो एथलीट्स फुट है ये जो है ये क्या है? So what is this athlete's foot? Actually ये टीनिया पीडस एक फंगल इंफेक्शन है जिसके कारण एथलीट्स फुट बनता है। So this is a fungal infection actually. Answer number B is the correct one, बिल्कुल सही। दो टोज के बीच में एथलीट्स फुट बनता है, आपको दिखाता हूं इस तरीके से। So this is the athlete's foot, clear. Fungal infection है ये बिटवीन द टोज. आपने देखा होगा कई लोगों के ऐसे ये जो नाखून होते हैं यहां से आपके खराब हो जाते हैं, clear. So this is called tinea pedis, clear. ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। फंगल इंफेक्शन होती है और ये आपके पैरों की ऊपर लेयर को इफेक्ट करता है और ये उन लोगों को इफेक्ट करता है जो वार्म, मॉइस्ट और इरिटेटेड होते हैं। कहने का मतलब जैसे सपोज करो कि आपने, आप नहाए, आपने गीले पैर थे और आपने क्या डाल दिया, जुराबे डाल ली, तो ऑब्वियसली बात है वहां पे ये जो है फंगस ग्रो कर सकता है, एथलीट्स फुट बन सकते हैं इस तरीके से। चलिए जी अगला आंसर देखिए जी, क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन क्या कहता है, ऐसी कौन सी अजम्पशंस हैं जिसमें बात करता है कि सारे ऑर्गेनिज्म जो हैं वो सेल के बने हुए हैं। तो किसमें बताया गया था? पहली बात तो सेल्स जो है, ये सेल की स्टडी को हम क्या कहते हैं, साइटोलॉजी, ठीक है। ये जो है ये सेल थियरी के ऊपर बात हो रही है, ये सेल थियरी में बात करी गई थी, सेल थियरी में। और सेल थियरी किसने दी थी? शील्डन और शवान ने, शील्डन और शवान ने दी थी। कमर समझ आया आप लोगों को? तो ये बोला था that is Schwann. Answer number D is the correct answer, clear हो गया। और लुइस पाश्चर की अगर मैं बात करता हूं तो इन्होंने पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क के बारे में हमें बताया था। और इसमें क्या होता है कि दूध को हम ऐसे टेम्परेचर के ऊपर गर्म करते हैं जिससे क्या होगा, सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाएंगे। 62.8 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 30 मिनट और 71.7 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 सेकेंड, क्लियर। तो ये आपका टेम्परेचर मेथड है। और पाश्चर ने, लुइस पाश्चर ने पहली वैक्सीन बनाई थी स्मॉल पॉक्स और वर्ल्ड से पूरी तरह से इरेडिकेट कर दिया था स्मॉल पॉक्स। रॉबर्ट हुक की बात करते हैं तो इन्होंने सेल वर्ड यूज किया था और इन्होंने अपने बुक में लिखा था माइक्रोग्राफिया में बोला था सेल के बारे में। सो आंसर क्या बनेगा जी, D option, D option is the correct answer, that is Schleiden.
चलिए सॉरी शवान, शवान ने बोला था। यस बताइए अगला। Physical basis of life, physical basis of life जो स्टेटमेंट है किसके लिए है? प्रोटोप्लाज्म के लिए। प्रोटोप्लाज्म क्या होता है? ये किसी सेल के अंतर्गत, किसी भी सेल के अंतर्गत जो लिक्विड पार्ट होता है उसे हम कहते हैं protoplasm. So this is the living part of the cell. And living part का मतलब क्या है? सारा का सारा द होल फ्लूइड, सारा का सारा पानी। और ये किसने बताया था? हक्सले ने बताया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। लेमार्क की बात करें, इन्होंने एवोल्यूशन की थ्योरीज बताई हैं और इनकी बुक है जूलॉगिक, philosophic zoologic, philosophic zoologic. Clear? तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा correct answer. Huxley is the right one. Yes, protoplasm is the physical basis of life. Answer number C is the correct one. Clear? So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। आई होप आपको मजा आया होगा। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर देना। बाकी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर। Dr Vipan Goyal के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। One lakh forty one thousand plus बच्चे मेरे साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ। कोई भी गवर्नमेंट exam होता है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, यहाँ पे आपका पेपर सेंड कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे अभी हमने साइंस के टॉपिक्स पढ़े, मिक्स क्वेश्चन थे, अगर आप साइंस में से टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा पेड कोर्स ले सकते हैं टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसमें हमने chapter wise topic wise MCQ discuss किए हैं डिटेल में। यहाँ पे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज तो क्वेश्चन है ही है, प्लस आपके यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के, ssc, railway, defence, state exam, state PCS, UPSC, सब क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। और यहाँ पे मॉक टेस्ट भी आपको यहाँ पे मिलता है, तो मॉक टेस्ट भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं यहाँ पे। और इसमें ये कोड यूज़ करना विपन ट्वेंटी, तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। इक्कीस तारीख तक ये वैलिड है। क्लियर? जीएस कोर्स की बात करते हैं तो ये हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग क्या है इसके अंदर हमने समझा है। अब आप इन कोर्सेज को कहाँ से ले सकते हैं? या तो आप ले सकते हैं studyiq ऐप से, या फिर हमारी वेबसाइट से study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको नजर आएगा होम पेज यहाँ पे, और यहाँ पे दिखेगा best selling course, view all का बटन। इस बटन को जैसे ही आप दबाएंगे जीएस कोर्स आपको तीसरे नंबर पे नजर आएगा, टेन थाउजेंड कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आएगा। जो भी कोर्स अच्छा लगे परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं। क्लियर? जो मैं मॉक टेस्ट की बात कर रहा था, ये मॉक टेस्ट नंबर आठ ये अपलोड होगा अठारह सितंबर को, क्योंकि हर सैटरडे हम इसको अपलोड करते हैं। और ये आएगा कहाँ पे? हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स में, जहाँ पे आपका स्टेट पीसीएस और यूपीएससी लेवल के क्वेश्चन डिस्कस किए जाते हैं। क्लियर? पढ़ते रहिए। Thank you so much guys. और आपका कुछ भी कोर्स के रिगार्डिंग कुछ पूछना हो तो आप मुझे जो है इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, जय हिंद।